हलो, नमस्ति, आज हम आपको काले घंडे लंबे बालों का इलाद बताएंगे, ये उपाई इतना अनुबुत, इतना कारगर है, कि कुछी दिनों के अंदर इसका प्रयोग करने से आपके बाल, आपके सिर के बाल काले घंडे लंबे हो जाएगे, हमारे मित्र फिर से कोमेंट करेंगे कि अंकल आपके सिर पर तो बाल नहीं है, तो आपने ये कैसे अनुबुत किया, तो आप माहसे को सबको मैं बताना जाता हूं, कि युवावस्था के अंदर ही, युवावस्था में ही हमारे बाल तो जड़ गए थे, जब हमने पूरी तरह से अईरवेद में प्रवेश्च किया, तब देर हो चुकी थी, और अब इसकी आदत हो चुकी है, और अब मानो कि मेरे सीर पर काले गने लंबे बाल हो, तो वो अच्छा भी नहीं लगेगा, तो इसी वज़त से हम अपने पर तो कोई ये चीज नहीं अजमाते, हम पर जो गुजरी, वो औरों पर ना गुजरे, इसी है तुसे, ये सब हम कर रहे है, आद का ये हमारा उपाई, सीर के काले गने लंबे बालों के लिए है, इसके लिए आपको, गुजराती में सीस्वनस्पती का नाम है, उसे कहते है, बोरिंगनी, और उसे कटेरी या कंटकारी भी कहते है, आप कंटकारी का फल गर पर लाए, फल को लेते वक्त खायाल रखे, कंटकारी में काफी मात्रा में काटे लगे हुए होते है, तो लेते वक्त ये बात खायाल रखे, काटो का खायाल रखते हुए, फल को निकाल कर अपने गर पर लाए, और उस फल के अंदर, किसी नुकिली चीज से, या सोई की मदद से, चुबो चुबो कर होल कर दे, काने कर दे, जब काने हो जाई, सारे के सारे फलों के अंदर उसे एक पात्र के अंदर रख दे उस पात्र में सरसो का तेल डाले यानी मस्टर्ड ओइल डाले फिर उसे गेस पर चलाए थोड़ी देर में फल सारा तेल को अपने अंदर जमा कर लेगा सारा तेल को पी जाएगा तब उसे निकाल ले निकाल कर पाताल यंदर की मदद से इसका तेल निकाले पाताल यंदर की मदद से जो तेल निकलेगा उस तेल को आप अपने सिर्क के बालों पर लगाए थोड़ी चरचराटी होगी पर बाल तुरंत निकलेगे बाल निकलेगे और वो भी काले निकलेगे जिन लोगों के बाल सफेद है उनके बाल भी काले होगे जी धन्यवाद